इंदौर की लसुड़े ताना चेतर में देर रात एक नाबाले की तीन लोगों ने चाकू मारकर हत्या कर दी, हमले में उसका साथी भी घायल हो गया उसे गंबीर हालत में अस्पताल में भरती कराया गया है, पुलिस ने मामले में तीनों आरोपियों को हिरासत में लिया है, ये घटना तब हुई जब शेहर में मुख्यमंत्री के आने के काडिकरम को लेकर पुलिस अलर्ट थी ये घटना इंदौर के स्केम नंबर 78 की है, जहां मामुली विवात को लेकर इंदौर में नाबालिक की हत्या कर दी गई, तीन आरोपियों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है, पूस्ताज जारी है यहां रहने वाली 17 साल के हितेंद्र और उसके दोस्त मयूर पर तीन नाबालिकों ने हमला कर दिया, हमले में घायल दोनों को इलाज के लिए अस्पताल लेक जाया गया, जहां डॉक्टर ने हितेंद्र को मृतक घुशित कर दिया, मयूर का इलाज चल रहा है, पुलिस ने पर एक नाबालिक बच्चे की फूंत हुई, क्या अभी रिस्टिकेशन सामने आया है और क्या जानकारी में है, साम के करीब साड़े आठ भी जो लड़के रहते हैं, यह पर लड़कों गुमते हैं तो यह आवारा करदी भी करते हैं, तो इस पर से हितेस जकताब है, उसके लड़के को 16 साल नावालिक है, उसको कि लड़कों ने आपस में निकलते हैं, गुर्ट में निकले तो आपस हैं, जो आरूपी पकड़े गए हैं, राज और करन, उन्होंने बताया है कि बाद भीवाद पे टैल्स का तुकड़ा उठाके मार दिया है, इस पर से, यह आपस ह आपनमबहें कुछ लड़कें थे, उनने आके शाको मार दिया है, पेटे थे।